मुझा आगई है राधे के ट्रेलर की रिलीस डेट जिसका फैन्स को था बेसबरी से इंतजार सल्मान खान की फिल्म राधे योव मोस्ट वांड़ भाई के पोस्टर के आते ही पोस्टर को काफी जबरदस रिस्वांस मिल रहा है 13 मार्च को रिलीज हुई रादे और मोस्ट वॉंटेड भाई फिल्म के पोस्टर में सलमान खान काफी दमदार लुग में नजर आ रही है इस पोस्टर में सबसे पहले नजर डालते हैं सलमान की बॉड़ी पर आप तो देखी रहे होंगे कि सलमान की बॉड़ी कितनी होट है सलमान की बॉड़ी पर तो काफी लोग पहले से ही फिदा है वही पोस्टर के बैग्राउंड में एक उड़ता हुआ हेलिकॉप्टर नजर आ रहा है और सलमान खान हाथ में पिस्टॉल ले नजर आ रही है इस पोस्टर में सलमान खान धमाकेदार आक्शन मोड में है वैसे तो हम सब जानते हैं कि सलमान की फैन्स को इस फिल्म का कितना बेसबरी से इंतजार है तो आपकी उठसुकता को और बढ़ाने आ गई है एक धमाकेदार खबर और वो ये है कि सलमान की फिल्म राधे के पोस्टर के बाद अब फिर तहल का मचाने फिल्म के ट्रेलर को एप्रिल के पहले हफते में रिलीज किया जाएगा आईए जानते हैं फिल्म के बारे में कुछ और इंट्रेस्टिंग बाते आपको बता दे कि फिल्म में लीड रोल में सलमान के ओपोसित नजर आएंगी दिशा पतानी जिनका अभी तक कोई भी लुक सामने नहीं आया है फिल्म में दिशा पतानी के अलावा रंदी फुद्डा, जैकी श्रॉफ और मेगा आकाश होंगे इतना ही नहीं बलकि जानकारी के मताबिक फिल्म में जैकलीन फर्नांडेस का एक आइटम सॉंग भी होगा 13 मार्च 2021 को खुद सल्मान ने फिल्म के बारे में शेयर किया है कि ईद का कॉमिटमेंट था ईद पर ही आएंगे क्योंकि एक बार जो मैंने इसके अलावा सल्मान ने अपनी मोस्ट अवेटेड फिल्म की रिलीज डेर की घोशना कर दी है जो कि इस साल 13 माई ईद के मौके पर होगी प्रभुदिवा की डायरेक्शन में बनी ये फिल्म 2020 में रिलीज होनी थी लेकिन कोरोना महामारी के चर्ते ये मुम्किन नहीं हुआ अब ये देखना बाकी है कि सल्मान राधे के ट्रेलर से कितनी एकसाइटमेंट देते हैं